मैं आज खड़ा हुए मेरी बातों के आप दो जार पांच से लेकर और दो जार तहीस तका प्रिंचिपल का भी इसके साथ करवानी है मुझे लगता है कि जो हाउस ने सीजन किया वो सही है उसमें इनकारी होने में को दिक्कत नहीं है पंद्रा तरीको जीरो आर में आपकी अनुमती से एक मामला हमने रेज करने का बहुत सारे इशूस रेज किये उसमें हमने जो सेक्शुल हरास्मेंट ऑफ दा गर्ल्स का मुद्धा भी हमने उठाने का काम किया एक मामला हमने यहां हाउस के अंदर डिसाइड कर दिया है इसलिए इसके उपर और आभी कोई चर्च नहीं लुएस नहीं पर आभी कोई चर्च नहीं कि अपने हाउस की प्रोसीडिंग जज करेंगा नहीं यह आपने हाउस ने तैक किया था ह। हाउस ने तेह किया था और आप मेरी बास सुनों प्रोसेस भी आपने तेह किया है उसमें यह लिखा है कि कोई भी जूठा परसनल एलिगेशन नहीं लगाएगा मैं उस दिन का करेक्ट करना चाहूंगा मैंने 2011 कहा था वो दिसंबर 2012 उसको प्रोसीडिंग्स में लिया जाए यह सारा बाद यह क्रेक्ट करेंगें यह जिए मैंटर आफ इंक्वारी कराई जाए मैंने हाउस का निर्ने मानते हुए तो देखिए देखे जो एलिगेशन इंक्वारी किसी जी जो आप यह जो जो बात मानी उप मुख्यमंतरी जी ने कही वो सच है के गलत है अगर यह बात सुनों यह कह रहे हैं गीता जी ने कहा है कि गलत है इनके घर को इमीटिंग नहीं ने कहा है इसके अगर गलत होगा तो गलत जो जो गलत होगा वो इनक्वारी जाए जाए बलके बाद में यह आ कि किसी शिटिंग जज से कराई जाए हमने तो सदन की भावनाओं को धान में रखते हुए एक चीज़ का जब निरने हो कि आपके द्वारा के सिटिंग जज़ ओफ हाई कोट उनकी एक कमेटी बन करके इसकी इनक्वारी करें आज होम डिपार्टमेंट चीफ जस्टिस ओफ हर्याणा पंजाब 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 उनको लिखने वाले हैं कि एक सिटिंग जज़ की आप नुक्ति करें और उसमें टर्म्ज ओफ रेफरेंस जो कल चर्चा हुई है उस सारी चर्चा में जो बिंदु आयत है सारे टर्म्ज ओफ रेफरेंस में लिखे जाएंगे उसके इलावा भी उस विशे से सम्मंदित कोई विशे बाकी रहता हो तो हमारे इस नेता प्रतिवक्ष लिख करके दे दें कि टाउम्स अफ्राइब ये भी जोड़ा जाए खास करके उस विशे के उपर हम खुले मन से इस सारी की जानकारी यानि सारे के जो इनक्वाइरी वो एक सिटिंग जैसे करने के लिए तयार हैं अबें कहीं कोई आपती नहीं है लेकिन जिस प्रकार का अरोप प्रतियारूप का लगाया गया है सदन की मर्यादाओं के अनुरूप अगर हम आपस में जड़ते जगड़ते रहेंगे कुछ निकलेगा नहीं और अगर एक इनक्वाइरी ये तथे रूप में सामने आएगी तो जो इनक्वाइरी होगी उसके खिलाफ जो करवे करनी होगी उनक्रेंगी और म मतलब भूआ तो क्यों मेरे हैं गरीमा ही रखो आप इंक्वारी कराओ उस आदमी की छूड़ से क्या किया लेकिन जो हाउस की प्रसिदी है उसका हाउस की गरीमा यह है यह आपनी लावज वापिस ले या दिलीट करो इनको जो जोने पर सब्सक्राइब कर दिए जब एक इ आप नंए किया है मैंने नहीं तो नरुने किया हम आपस के अंदर ज्योंने बार करता है कभी को यह एक हाई कोड़ा जाजिए नहीं नहीं आप क्या चाते हैं पर यह नहीं हो बश्वेरा और को यह तो यहीं हो पर राम साफ रेफरेंस होना चाहिए उस आदमी की जिसके खिलास है ना उसकी शूरू से क्या है वो तर्म साफ रेफरेंस हो नहीं हमने उसकी इंकौरी करनी है मारी कौई उसकी इनकौरी करनी गान तरो नहीं मतर नहीं की शुक्राइड करो ज Central चुमारी करता उसके फैक क्वाथ कवा विए जो मैंने क्यों को सुन है भर दो खड़ा ओड़्ूर पाच पर गर्ण वाज़्यु की परिफरेंस कुल में वह था उसकी भी इंक्वाइरी होनी के ये आठ में आपने प्रिंसिपल वर्ती किया और आठ में बाद ये दोजर बारा में तुपारा हुआ और बीडियार रत्थे नहीं है रैसे ही है और सब्सक्राइब देखें जिए सर्पन्स का प्रॉट जल से मांगी है लेटारे रत्थे आएं कि अपर ये लिए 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 लगा है लेड़ा जिए मीटिक, जो भी जज़ साभ लिए करेंगे उनको लिक्वेशा पिता करें ये लिए वड्याव आप से अनुरोध है काइंड ली आप सिरफ सुन लें आप जो बात है उस्तों लेगा जो बात है अगर जो आप केस प्रसुत करेंगी तो बिल्कुल नहीं सुनुगा अगर इस बाने में दमकाने लग जाते हैं नहीं दमकाने की बात ही है आपने बहुत कुछ कह लिया नहीं आप जो कुछ कहना है वो सिटिंग साब के सामने कहना अधैक्ष मादे अप सुन तो लो ये कोई ब अगर तो आपने केस के बारे में कोई बात रखनी है केस के बारे में बात रखनी है तो वो जो एंक्वारी ओफिसर या इनक्वारी जजज्वाब उसके सामने रखना अगर कोई जो कल डिसीजन हुआ है जो कल डिसीजन हाउस ने किया है उसके बारे में बात रखने है तो जूर रखिए मैं बोल लो और मेरा रिक्वेस्ट है सर आप मेरी बात को पूरा सुन लें जैसे ये मामला अभी शुरू हुआ डिप्टी सीम ने उठके पहले क्या बात कही कि ये 2011 नहीं था मैं 2012 था फिर ये कहा ये 2005 में सर मैंने आपकी टेबल पे दो पेज भिजवाए हैं काई लिए आप शांती से उनको पढ़ ले 2005 में इस विल ये जो आपके फैक्स है अब मेरे बात को कम बोलना चाहिए मैं बोलने में जो कह रहा हूं सुनों ना उसको जो फैक्स है वो इन्वेस्टिकेशन एजनसी के सामने रखी है उसने मेरे जुना अबात करा दी उसने मेरे जूरा अल्यकेशन लगा दिया आपने वो एक्सपेंज नहीं कर वाया कि मैं बता रही हूं मेरा घर पे सर उन्होंने ग्यारा का बारा बोल दिया हसरे आपके पडोस पर योण सोचन हो या बच्चियों के साथ आप हसरे आपने उनको प्रोटेक्ट ने किया अश्रा आपकी बाद पे माने सब्सक्राइब आज भी आपको आज सब्सक्राइब आने देख्स देख्स देख्स